नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि AWE 4K wallpaper application को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि AWE 4K wallpaper application क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद AWE 4K wallpaper application को सर्च करना है। सर्च करने के बाद इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अब जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के बाद अगर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़ रेटेड वगैरह जानना चाहते हो तो नीचे की साइड में आने के बाद एक सौ थ्री पॉइंट सेवन इसको स्टार मिले हुए, एट हंड्रेड थ्री इसके रिव्यूज़ है, रेटेड देख सकते हो थ्री प्लस रेटेड है और देख सकते हो वन लाख प्लस इसकी जो डाउनलोडिंग है। अब गाइस, मैं आपको बता देता हूँ कि इस एप्लीकेशन को कैसे आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। अब जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद कुछ इस तरह से ये जो एप्लीकेशन हमारे सामने आ जाएगी। अगर आपको अपने फ़ोन में वीपीएन यूज़ करके एप्लीकेशन को यूज़ करना है तो ओके पे क्लिक कर लीजिए। अगर आपको नहीं करना है तो यहाँ पर कैंसिल पे क्लिक करेंगे तो वीपीएन जो है कनेक्ट नहीं होगा। तो अब यहाँ पर मैंने इसके ऊपर क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे फ़ोन में वीपीएन जो है कनेक्ट होगा। तो इसके लिए यहाँ पर हमें थोड़ा सा वेट करना है, ये लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर वीपीएन जो हमारे फ़ोन में कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद वीपीएन कनेक्ट करने के बाद हम जो एप्लीकेशन को यूज़ कर पाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पर हमें थोड़ा सा वेट करना होगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो एक तो यहाँ पर एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेता ही लेता है, साथ में यहाँ पर मैंने वीपीएन को भी कनेक्ट कर लिया तो वीपीएन कनेक्ट होने में भी जो कनेक्शन कनेक्ट होता है उसमें भी यहाँ पर जो है थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है ना। तो उसके लिए भी यहाँ पर हमें जो है वेट करना होगा। उसके बाद कुछ इस तरह से ये जो एप्लीकेशन रहेगी हमारे सामने ओपन हो जाएगी। तो अब यहाँ पर गाइस हमें करना क्या होगा, देखते हो दो ऑप्शन हमारे सामने आए गए हैं कि फर्स्ट वाला एक सेकंड पे क्लिक करेंगे तो वॉलपेपर वाला ऑप्शन जो हमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। दोनों के अंदर फीचर तो यही मिलने वाले हैं आपको, ठीक है ना। तो वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर जो है देखते हो अलग अलग कैटेगरी वाइज आपको वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पर देखते हो एनिमल्स है, जैसे एनिमल्स है, उसके बाद सेलिब्रिटीज़ है, उसके बाद देखते हो यहाँ पर कॉमिक है, अलग अलग डार्क वाले, अलग अलग यहाँ पर जो है फैंटेसी, अलग अलग यहाँ पर आपको जो वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसमें से यहाँ पर कोई भी वॉलपेपर आप लगाना चाहते हो, डाउनलोड करना चाहते हो, शेयर करना चाहते हो, कर सकते हो। जैसा कि एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम एनिमल्स के ऊपर क्लिक करके ये वाला वॉलपेपर हम सेट करते हैं तो उसके लिए क्या होगा कि थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग लेगा, उसके बाद ये जो वॉलपेपर रहेगा ओपन हो जाएगा। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर हमारा वॉलपेपर ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर हमें करना क्या होगा, देख सकते हो तीन ऑप्शन हमारे सामने आ जाते हैं। एक शेयर का ऑप्शन मिलता है, अगर किसी को भी आपको शेयर करना है तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कहीं पर भी इस एप्लीकेशन को मतलब इस वॉलपेपर को शेयर करना है तो आप कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी किसी भी शेयर करना है तो आप इस वॉलपेपर को जो है शेयर कर सकते हो, ठीक है ना। इसके अलावा नीचे की साइड में अगर डाउनलोड करना है तो डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपका जो वॉलपेपर रहेगा आपके फ़ोन में जो है डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद ये जो वॉलपेपर है आप इसे जो है डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर अगर आप इसको वॉलपेपर को देखना चाहते हो कि किस तरह से वॉलपेपर दिखता है तो वो भी आप जो है चेक कर पाएंगे, ठीक है ना। तीनों ऑप्शन आपको जो यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे।
उसके बाद अगर आप देखना चाहते हो कि किस तरह से ये जो वॉलपेपर रहेगा वो लगेगा, मतलब आप सेट करोगे उसके बाद किस तरह से दिखेगा, तो वो भी आप यहाँ पर व्यू के ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हो। तो इस तरह से जब भी आप वॉलपेपर को सेट करेंगे तो इस तरह से आपको जो वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप वॉलपेपर को शेयर भी कर सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो, यहाँ पर देख भी सकते हो कि किस तरह से आपको सेट करने के बाद लगेगा, ठीक है ना। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में AWE 4k wallpaper application को यूज़ कर सकते हैं।